हेलो फ्रेंड्स, आज जो cgtet का पेपर हुआ है उसका आंसर हम हिंदी का लेकर आ रहे हैं आपके सबके सामने। तो ये आपके सामने जो है वो सेट डी है। तो सेट डी का ये पहला क्वेश्चन से हम लेके चलेंगे। तो पहला क्वेश्चन जो है हमारा, लिंग के संबंध में उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो इसमें सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसके अनुसार जो आंसर होगा वो इसमें सी लेंगे। एक, दो और तीन कथन सही हैं। उसके बाद बत्तीसवां क्वेश्चन में आते हैं, व्यंजनों को उच्चारण के विभिन्न अवयवों से सुमेलित कीजिए। तो इसमें है कंठ, तालव्य, दंत और ओष्ठ दिया है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। उसके बाद हम आते हैं दोस्तों तैंतीसवां अनु अनुदित का संधि विच्छेद। तो अनुदित मतलब अनुधन उदित हो जाएगा, तो ये इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। किस विकल्प, चौंतीसवां क्वेश्चन आते हैं, किस विकल्प के सभी स्वर संधि के हैं, मतलब तो इसमें आप देखिए यहीं पे आप एलिमिनेट कैसे करेंगे इसको, सीखिए इस चीज़ को। उल्लास है तो उत धन लास ये कट जाएगा, इति धन आदि, वी धन सम ये वाला भी हट जाएगा, स्वर संधि नहीं होगा, नी धन ठूर वाला ये भी हट जाएगा, स्वल्प विद्यार्थी नाविक ये जो हो जाएगा हमारे स्वर संधि के हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो है हमारा पैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में संवृत्त स्वर युग्म। तो संवृत्त स्वर युग्म ये तो बहुत कठिन टाइप का क्वेश्चन आ गया है। तो इसका मतलब होता है वे स्वर जिनके उच्चारण में मुंह बहुत कम खुलता है, तो इसका आंसर आ जाएगा उ और उ, तो ए आएगा इसका आंसर। उसके बाद है छत्तीसवां, हिंदी में आगत विदेशी शब्दों को उनके मूल भाषा से सुमेलित कीजिए। तो इसमें दोस्तों अगर आपको एक ही आंसर पता रहता, जैसे रिक्शा, रिक्शा का जापानी पता रहता तो आपका बन जाता, तो इसका आंसर जो आएगा डी। उसके बाद दोस्तों सैंतीसवां क्वेश्चन, सैंतीसवां क्वेश्चन में पूछ रहा है निम्नलिखित में विलोम की दृष्टि से शुद्ध युग्म क्या है, संयुक्त, संधियुक्त, अज्ञ, अनभिज्ञ। तो अनभिज्ञ का तो भिज्ञ होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा अल्पज्ञ, बहुज्ञ, सी आएगा इसका आंसर। फिर आता है अड़तीस, युद्ध की इच्छा रखने वाला, ये तो सभी को पता है, एक शब्द अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, युयुत्सु आएगा। उसके बाद है मिट्टी का तत्सम शब्द, उनतालीसवां क्वेश्चन, तो इसका मृत्तिका आएगा। मृत्तिका क्यों आएगा, क्योंकि इसमें र री है, तो र री वाला अधिकतर छ छ त्र ज्ञ स्र ये सब जो है तत्सम शब्द रहते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है फोर्टी क्वेश्चन। क्वेश्चन दोस्तों तत्पुरुष समास से निर्मित शब्दों वाले समूह का उचित विकल्प कौन सा है। तो इसमें हम देख सकते हैं जैसे मुंह तोड़ लोकोत्तर और गंगा जल, मुंह को तोड़ लोक से उत्तर गंगा जल, गंगा का जल, तो ये तत्पुरुष समास है, बाकी ये सब तत्पुरुष समास नहीं है, तो इसका आंसर डी आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों इकतालीसवां, निम्न में से कौन सा शब्द घोड़ा का पर्यायवाची नहीं है। तो है, तुरंगबाजी, ये सब घोड़ा का पर्यायवाची है। शार्दुल, ये हमेशा देखना आप लोग पढ़े होंगे इतिहास, तो गज शार्दुल करके जो आ, राजाओं को जो मिलती है उपलब्धि उसको बोलते हैं जैसे गज शार्दुल, तो इस उससे सोच के बना सकते हैं। तो इकतालीस का इसमें बी आ जाएगा जो नहीं है। बयालीसवां, गरिमा महिमा से अच्छा गाती है वाक्य में कौन सा कारक है। तो यहाँ पे आंसर आएगा सी, करण कारक। अब आप लोग बोलेंगे इसमें अपादान भी आ सकता है, तो अपादान अलग करने के लिए यूज़ होता है, लेकिन करण जो है तुलना के में यूज़ करते हैं, तो इसमें बयालीस का सी आएगा। तिरालीस का इसमें आ जाएगा कुशाग्र विद्यार्थी से प्रश्न पूछो वाक्य में विशेषण बताइए, तो इसमें कुशाग्र आ जाएगा विशेषण। चौवालीसवां का संज्ञा के संबंध में सही कथन वाले कथनों को विकल्प को चयन कीजिए, तो इसमें आंसर आ जाएगा पहला, तीसरा, चौथा। इसको, इस क्वेश्चन को हम देख सकते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर बदल भी सकता है, इसमें थोड़ा सा डाउट है दोस्तों। उसके बाद हम आते हैं पैंतालीसवां में, वक्ता, श्रोता अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयुक्त होने वाला सर्वनाम शब्द किस भेद के रूप में जाना जाता है। तो आप अच्छे जानते हैं उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, तो पुरुषवाचक सर्वनाम इसका आंसर आ जाएगा बी। रवि एक अध्ययनशील विद्यार्थी, वाक्य में विशेष क्या है? इसमें थोड़ा सा डाउट है दोस्तों कि इसमें अध्ययनशील या एक आएगा, तो मैंने इसमें एक लगाया है, अब आप लोग इसको देख लीजिएगा। सैंतालीसवां, यदि तुम वर्ष भर पढ़ाई करोगे तो तुम्हें परीक्षा में सफलता मिलेगी, वाक्य का प्रकार है। इसका आंसर सी होना चाहिए, संकेतवाचक। अड़तालीस, निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य है, अशुद्ध वाक्य इसमें आंसर आ जाएगा डी। निम्नलिखित में से किस विराम चिन्ह का नाम और उसका चिन्ह सुमेलित नहीं है? तो आप लोग जानते हैं दोस्तों ये इसमें आ जाएगा, सुमेलित नहीं है बोल रहा है तो हंस पद या त्रुटि पूरक चिन्ह आएगा, जिसका इस टाइप का ये डैश डैश नहीं होता है, ये ऐसे वाला होता है चिन्ह। पचासवां, द्वंद्व तथा तत्पुरुष समास प्रायः किस विराम चिन्ह का प्रयोग मिलता है? तो द्वंद्व और उसमें हमारा योजक चिन्ह मिलता है ना दोनों में, जैसे राम श्याम भाई बहन, जो अपन लिखते हैं भाई बहन, उस टाइप का ये योजक चिन्ह आएगा इसमें आंसर। इक्यावन, का बरखा जब कृषि सुखाने लोकोक्ति का सही अर्थ है? तो इसका आंसर आ जाएगा काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ होती है। बावनवा, विदेशी भाषा का विद्यार्थी होना बुरा नहीं पर अपनी भाषा सर्वोपरि है, महात्मा गांधी। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, कोई भी भाषा बुरी नहीं होती क्योंकि सभी भाषाओं की अपनी अपनी विशिष्टता है। तो तिरपन का खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? युद्ध में मारा जाना, इसका आंसर सही होगा, ए होगा। किस लोकोक्ति का भावार्थ सुमेलित नहीं है? तो इसका हो जाएगा होनहार बिरवान के हो चिकने पात, स्वस्थ पौधे के पत्ते चिकने होते हैं, ये आंसर इसका नहीं होगा। होरहान होनहार बिरवान के हो चिकने पात मतलब, मतलब बोल सकते हैं गुदड़ी के लाल, मतलब अभाव में भी कुछ बहुत बड़ा कर जाना वो होता है होनहार बिरवान के हो चिकने पात। पचपनवा आते हैं, पहले पुस्तकालय किन किन स्थानों पर हुआ करते थे? और छप्पनवा, झुंड के झुंड विद्यानुरागी लंबी यात्राएं करके भारत में क्यों आया करते थे? तो इन दोनों का आंसर दोस्तों आपको ये गद्यांश में मिल सकता है। इस गद्यांश को अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा, इस गद्यांश में इसका उत्तर दिया है तो इसका उत्तर पच-, पचपनवा का पहला हो जाएगा और छप्पनवा का डी हो जाएगा। इस तरह से पहले से टिक ना लगाया करें, आगे क्वेश्चन करने के बाद करें डिसाइड। संतावन, संतावन का संतावन क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पुस्तकालय और भारत। अंठावनवा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपके पास बी, कथन एक और कथन तीन। उनसठवां क्वेश्चन का आंसर आपके पास हो जाएगा भाषा शिक्षण वाला सी। लास्ट क्वेश्चन हिंदी में आते हैं, साठवां, सही मायने में पढ़ने का तात्पर्य क्या है? इसका आंसर हो जाएगा वर्णों को जोड़कर उच्चारण करना। Thank you so much दोस्तों। अगर आपको कहीं भी आंसर लगता है कि इसका आंसर ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, तो आप लोग जल्द, जल्द से जल्द तुरंत कमेंट करें ताकि हम उसके आंसर को और खोजने का प्रयास करें और सही आंसर आप तक पहुँचाएँ। Thank you so much दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।